नमस्कार, मैं दानिश अंसार और आप देख रहे हैं पीआरबी। बीजेपी के हार्ड हिंदुत्व, कटेंगे तो बटेंगे, मस्जिद में घुस के मारेंगे और वक्फ बोर्ड, इन तमाम मामलों को लेकर के Nitish kumar खुद को असहज महसूस कर रहे हैं, क्योंकि Nitish kumar की छवि एक सेकुलर नेता, Nitish kumar को मुसलमान भी वोट करते हैं, इसको लेकर Nitish kumar काफी चिंतित थे। Nitish kumar एनडीए में खुद को असहज महसूस कर रहे थे। लगातार Nitish kumar को लेकर खबरें चल रही थी, लेकिन इस बार Nitish kumar ने जो संकेत दिया है वो बड़ी राजनीतिक उलटफेर के संकेत बिहार से निकल के आ रहे हैं। आज patna में rjd के बुलावे पे तमाम एमपी और एमएलए, विधायक और सांसद का जुटान शुरू हो गया है और इस मीटिंग में Lalu yadav भी मौजूद रहेंगे, Tejashwiyadav भी मौजूद रहेंगे। और ये मीटिंग बड़ी इसलिए है क्योंकि कल, कल Nitish kumar और Tejashwiyadav की अचानक मुलाकात होती है और बताई जा रही है कि पूरे आठ महीने बाद Nitish kumar और Tejashwiyadav की अचानक मुलाकात सियासी सरगर्मी जो है वो बढ़ा दी है। लोग ये कह रहे हैं कि क्या Nitish kumar फिर से एक बार पलटी मारने वाले हैं, क्या टीवी मीडिया चला रही है, मेन स्ट्रीम मीडिया में क्या खबर breaking news बनी हुई है, उसकी चर्चा आपसे करेंगे। उससे पहले आपको बता दें, इसी प्रकार की एक मुलाकात पिछली, पिछली बार जब इंड-, इंडिया के साथ, माफ कीजिएगा, महागठबंधन के साथ Nitish kumar आए थे, तो उसी प्रकार Tejashwiyadav जाकर के मुलाकात किए थे Nitish kumar से। और Tejashwiyadav जब नीतीश से मुलाकात करके निकले तो कहे कि जातिगत जनगणना को लेकर बिहार में किस तरह से की जाएगी उसको लेकर चर्चा हुई। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद Nitish kumar पलटी मारकर महागठबंधन के पास आ गए। हालांकि नौ महीने से ज्यादा, आ, महागठबंधन नहीं चल पाया, आठ महीने से, लेकिन पलटी मार दिया। सेम इसी प्रकार जो है वो देखने को मिला, तेजस्वी फिर गए Nitish kumar से मिलने और मुलाकात आधे घंटे चली, फिर तेजस्वी बाहर निकल के आए और क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि नौवीं अनुसूची में आरक्षण को पैंसठ फीसदी बढ़ाने की उसकी चर्चा करके आए हैं। तो इसको लेकर पिछली जो तमाम चीजें घटी है उसको लेकर जोड़ के लोग देख रहे हैं कि कुछ बड़ी जो है बदलाव होंगे। और Nitish kumar को लेकर कहा जा रहा था वो असहज थे, क्योंकि बीजेपी के नेता किस तरीके का बयान दे रहे थे, किस तरह के बिल आ रहे थे, चाहे वो उत्तर प्रदेश के नेम प्लेट का मामला हो, वक्फ बोर्ड बिल का मामला हो, चाहे वो बीजेपी विधायक का वो कहना कि मस्जिद में घुस के मारेंगे। और Nitish kumar को मुसलमान भी वोट करते हैं, Nitish kumar की पार्टी में टूट की भी खबर आई, muslim नेता सबने विरोध किया वक्फ बोर्ड बिल को लेकर के। तमाम चीज से Nitish kumar खुद को असहज महसूस कर रहे थे। उसके बाद जो बयान आ रहा था लगातार कि अगले चुनाव में Nitish kumar छोटे भाई और बीजेपी जो है बड़े भाई की भूमिका में बिहार में चुनाव लड़ेगी, इस चीज को लेकर नीतीश चिंतित थे। और एक बीजेपी के पूर्व केंद्रीय मंत्री है, उन्होंने यहां तक कह दिया कि इस बार जो है दलित चेहरा सीएम रहेगा, नीतीश पे दबाव बनाया कुर्सी छोड़ने का। वो तमाम खबरें हमने आपको पहले बता दी, फिर से वो हेडलाइंस आपको बता देंगे। लेकिन अब आते हैं कि जब Nitish kumar से मिलकर Tejashwiyadav लौटे तो क्या बातचीत हुई। अभी patna में मीटिंग चल रही है, विधायक वहां पहुंच रहे हैं और एक विधायक ने यह तक कहा कि जब मुलाकात तेजस्वी और नीतीश की हुई है तो कुछ जरूर बड़ी बात होगी, इसलिए शायद मीटिंग के लिए बुलाया गया। अब सोचिए, अचानक जो है वो Tejashwiyadav ने सभी अगले आदेश तक सभी विधायकों को patna में रहने का आदेश दे दिया। विदेश से जो है Lalu yadav पहुंच गए हैं, तो कुछ बड़ा संकेत जो है वो लग रहा है। और तेजस्वी यादव ने क्या बयान दिया नीतीश से मिलकर के, उसको जानने से पहले हेडलाइंस क्या चल रहा है बिहार के हवाले से वो एक बार आप देख लीजिए क्या हेडलाइंस है। Nitish kumar और tejashwiyadav ने बढ़ा दी टेंशन, सियासी मुलाकात या कुछ और, आ गया बीजेपी का बयान, ये हेडलाइन। दूसरा देखिए हिंदुस्तान का, आठ महीने बाद तेजस्वी और नीतीश की हुई मुलाकात, क्या हुई बात। तीसरा देखिए बिहार में क्या फिर होगा खेला, कल नीतीश तेजस्वी की हुई मुलाकात, आज लालू ने बुला ली विधायकों की बैठक। तो ये तमाम हेडलाइंस चल रहा है कि क्या बिहार में खेला होने वाला है, क्या Nitish kumar एक बार फिर पलटी मारने वाले हैं, क्या फिर पलटी मार करके महागठबंधन यानी कि इंडिया गठबंधन में शामिल हो जाएंगे। और उस बयान की हम चर्चा कर रहे थे कि Nitish kumar पे जो दबाव बन रहा है कुर्सी छोड़ने का, बीजेपी जिस तरीके से दलित चेहरे को लाने की कोशिश कर रही है, वो बयान देख लीजिए, वो क्या हेडलाइन चला न्यूज एटीन का, जाति बिना कुछ भी नहीं, बीजेपी नीतीश पर बढ़ाया दबाव, कर दी दलित सीएम की मांग। तो ये तमाम चीजें जो है वो चल रही थी। और नीतीश जो है हार्डकोर हिंदुत्व से परेशान थे ही, बीजेपी में रहते हुए इनके जो अपने वोट बैंक है उस वोट बैंक पे किस तरीके से बादल मंडरा रहा था वो तो आपको पता ही है। और अभी जब rss के प्रमुख का बयान आ गया, आ रहे हैं tejashwiyadav ने क्या बयान दिया उस पर आ रहे हैं, उससे पहले rss ने क्या बयान दिया, rss चीफ मोहन भागवत ने। और Nitish kumar वो मुख्यमंत्री हैं जो सबसे पहले जातिगत जनगणना बिहार में कराने का काम किए, सबसे पहले बिहार अपने राज्य के खर्चे पे काम किए। तो वो Nitish kumar जिसने एनडीए गठबंधन में जाने के लिए भी एक शर्त रखी, उस शर्त में पहले नंबर पे था कि पूरे देश में जातिगत जनगणना होना चाहिए। ये मनगढ़ंत बात नहीं बना रहे, वो भी आर्टिकल आपको दिखा रहे हैं कि नीतीश ने पहले क्या कहा था। देखिए पहले rss का बयान देखिए, समाज की एकता और अखंडता के लिए खतरा है जातिगत जनगणना, ये rss ने कहा है। rss ने अपना स्टैंड साफ कर दिया है। और वो Nitish kumar जिसकी राजनीति ही इस पे है कि पूरे देश में जातिगत जनगणना कराओ, आरक्षण को पैंसठ फीसदी बढ़ा करके जो है नौवीं अनुसूची में डाल करके उसको लागू किया जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से जो है वो रद्द हो गया था मामला। तो ये देखिए अब आते हैं, पहले बार वो आप आर्टिकल देखिए, देश में जातिगत जनगणना, बिहार को स्पेशल स्टेटस और पांच मंत्री, नीतीश की ये मांग। तो नीतीश जब एनडीए में जा रहे थे तो नीतीश की ये मांग, ये प्राथमिकता थी कि पूरे देश में जातिगत जनगणना हो, और rss ने स्टैंड साफ कर दिया कि इसका जो है कुल मिलाकर विरोध कर दिया कि समाज की एकता अखंडता के लिए खतरा है। और आपको बता दें ये मुलाकात जो हुई है, tejashwiyadav क्या कह रहे हैं उस पर आ रहे हैं। आपको बता दें कि आज भी rjd और jdu दोनों एक स्टैंड पे है। किन किन मामलों पे है? तो पूरे देश में जातिगत जनगणना हो, अभी भी वो उस स्टैंड पे है कि पूरे देश में जातिगत जनगणना हो, और दूसरा आरक्षण को पैंसठ फीसदी बढ़ाकर नौवीं अनुसूची में डालकर इसको पास किया जाए। तो इन दो मामलों पे आज भी जो है वो एक स्टैंड पे jdu और rjd है, बीजेपी से अलग होकर के भी, अलग होकर। अब आइए कि जब tejashwiyadav से मुलाकात हुई तो उस मुलाकात में tejashwiyadav ने क्या कहा, नीतीश से क्या बात हुई। अब जब वन टू वन मुलाकात होती है किसी नेता की तो हालचाल तो पूछा नहीं जाता है, तबीयत तो पूछा नहीं जाता है। हालांकि अखबारों में तो ये है, सरकारी अखबारों में, कि नीतीश वो जो है सरकारी काम से मुलाकात हुई है, लेकिन अब आधे घंटे की मुलाकात हुई है। कहा जा रहा है कि सचिवालय के अंदर बंद कमरे में भी दोनों नेता मुलाकात किए हैं और बंद कमरे की मुलाकात तो क्या कहेंगे, बंद कमरे की मुलाकात में क्या चर्चा हुई, चाय पियेंगे बिस्किट खाएंगे तो चर्चा तो होगी राजनीति की ही, वो सब आपको पता है। अब आइए क्या tejashwiyadav ने निकल कर कहा है, देखिए। माना यह भी जा रहा है कि राज्य के पूर्व डिप्टी सीएम और मौजूदा सीएम के बीच पैंसठ फीसदी आरक्षण के मामले को संविधान की नौवीं अनुसूची में डालने को लेकर भी चर्चा हुई। बैठक से मिलने के बाद tejashwiyadav ने कहा, नौवीं अनुसूची के मुद्दे पर बात हुई, सीएम ने भी अपनी बात रखी और हमने भी अपनी बात रखी। तो कुल मिलाकर ये चीजें जो है वो Nitish kumar से मिलकर जब लौटे tejashwiyadav तो वो ये बात कहे। अब आते हैं Nitish kumar के पलटीबाजी पे, कितनी बार पलटी मारे Nitish kumar को लोग जो है ये मीम्स चलता है कि नीतीश सबके हैं, इस तरह के मीम्स patna में बिहार में अक्सर लोग देखते हैं कि नीतीश सबके हैं। देखिए अब Nitish kumar की पलटीबाजी देख लीजिए, उन्नीस सौ चौरानवे, दो हज़ार तेरह में कब कब पलटी मारे, पंद्रह, सत्रह, बाईस, चौबीस, ये तमाम लिस्ट है कब कब पलटी पलटी मारे, कहां से कहां गए, जनता दल से क्या किए, फिर rjd से कैसे वहां गए। तो ये तमाम चीजें जो Nitish kumar के बारे में, और पलटीबाजी नहीं नहीं है, पहले भी नीतीश कह चुके मट्टी में मिल जाएंगे, बीजेपी में नहीं जाएंगे, चले गए। अब देखना दिलचस्प हो कि rjd की ये मीटिंग जो है क्या नतीजे लेकर के आती है, क्या रिजल्ट इसका आता है और क्या कुछ मामला जो है वो निकल के आता है, क्योंकि अचानक जो है इधर देखिए rjd में भी एक अलग चुप्पी है और jdu में भी अलग चुप्पी है, कोई कुछ बयान नहीं दे रहा, Nitish kumar कुछ नहीं कह रहे, Lalu yadav कुछ नहीं कह रहे, हम मीटिंग के लिए उन्होंने बुलाया जरूर है। तो देखना दिलचस्प होगा कि क्या कुछ होता है, जो भी खबर होगा सबसे पहले आपको अपडेट दिया जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो से, बने हमारे साथ, बहुत बहुत धन्यवाद।